हलो, यहाँ मेरा पासपोर्ट है चलो देखते हैं खेर, सब कुछ दस्तावे जो के क्रम में लगता है एक मिनट रुको क्या वह कैंडी है? क्या आपको कोई संकेत नहीं दिख रहा है? बिमान पर कोई कैंडी नहीं ओ, लेकिन यह मेरे फेवरिट है और नहीं और नहीं मैं अपनी मूर गमी के भिना नहीं होना चाहती बिल्कुल, मिरे पास एक आईडिया आया है वो मेरी टोपी के नीचे देखने वाली नहीं है वाँ, यह बड़िया है हलो, यहाँ मेरा पासपोर्ट है और मेरे पास कोई कैंडी नहीं है मेरा कैंडी यहाँ ओ वाँ, यह तो बहुत ही अच्छा है बढ़ या जादू के ट्रेक और आप कैंडी को यहाँ रख दें अनेथा आप नहीं जा पाएंगी ओ मेरे गमी, मैं तुम्हें मिस करूंगी यहाँ मेरा पासपोर्ट और ठीकिट है क्या मैं प्लेन में जा सकती हूँ बेसक मिस, अंदर आईए सूजी, तुम्हें बदला जरूर मिलेगा इसका हटो मेरे रास्ते से हट जाओ मैं तुमसे बदला लेकर रहूँगी अब देखा तुम्हें, मुझे कोई नी रोक सकता मुझे लगता है कि अगर मैं चलिए देखते हैं वाँ, वह बहुत सुन्दर है और उसके जीवन और भी बहुत खुबसरत है प्लीज, अंदर आईए, आईए धन्यवाद, धन्यवाद, मैं जल्दी करूंगी घर, मैं यहाँ प्लेन में आ गई हूँ सभी को हेलो वाँ, कितनी सुन्दर है वा आखिरकार, अब मैं आराम से अपने कैंडिस को निकाल कर खा सकती हूँ वाँ, यह कितना स्वादिस्ट है मुझे ट्विक्स बहुत पसंद है वाँ, वाँ, कैंडि ले आई मुझे भी चाहिए वे बहुत स्वादिस्ट होते है मेरे तो जीब में पानी आ रहा है वाँ, यह हमारे पास यहाँ कौन है ओ, वाँ तो क्या आप मेरा टिकेट चेक करेंगे अहाँ, अहाँ, अंदर आईए बिलकुल धन्यवाद, आप बहुत अच्छे है ओ, ओ, यह बस, मैं, अहाँ मुझे लगता है, मेरे पास एक आईडिया है जब उसका ध्यान हटा हुआ है तो चुक्की से चलो, चलो अरे, दुम क्या सोच रहे हो पहले कैंडी यहाँ रख दो ओ, और उसकी चेक भी नहीं किया बिलकुल, एक आईडिया है देखो, ऐसे लगता है कि लड़की वापस आ गई है माफ करना, दोस्त तुम मुझे मुर्ख नहीं बना सकते मुझे टिकेट दो, यह बेतर है ओ, वह गाड़िक मुर्ख था इसलिए मैं प्लेन में हूँ हाई दोस्तों, प्लीज ऐसे घूरों मत वस मैं अब आराम से इसे निकाल कर खा सकती हूँ ओ, तु यह कैंडिज से भरे कटो रहे हैं वह स्वादिश लग रहे हैं तो मुझे कहा से शुरू करना चाहिए स्नीकर्स कितना स्वादिस्ट है और अब मिल्किवे ओ हाँ, ये एक बहुत प्यारी उरान होगी बस, सब यहां रख दो और अब आप जा सकते हो ओ, बिचारा उसके पैर में प्लास्टर लगी है फ्लीज, मेरे से आगया उसे चरूर बहुत दर्द हो रहा होगा माफ करें, मिस्टर क्या मैं आपका टिकेट देख सकता है ठीक है, आंदर आईए दैनेवार, ओ, यह बहुत दर्द हो रहा है मैं अपनी पैर पर भार नहीं दे पा रहा हूँ यहां मेरा टिकेट है ओ, लगता है यहां मुझे कोई नहीं देख रहा है ओ, इन बैसाखे की वज़े से सब कुछ सुन हो गया है हाई, अब मैं यहां बैट जाओंगा क्या तुम्हें कोई आपत्ती है और फिर यहां मेरा प्लास्टर यहां है अरे, इसे मुझे पर यहां क्यों रखा मारा दिमाग खराब है रुको, रुको अभी तुम सब समझ जाओगी बस मुझे यह प्लास्टर काटे दो ताराम यहां मेरा सिक्रेट सप्लाइज है वा, तु यहां कैंडी है कूल है ना मेरा फेवरिट ट्विक्स मेरे तु जीम में पानी आ रहा है फ्लेन में इसका स्वाद और भी अच्छा हो गया है क्या, मैं भी ले सकती हूँ क्यों नहीं, लो, तुम भी खाओ ओरे, धन्यवाद कितना स्वाद इस किट कैट है मेरी कैंडी क्या? मैं फिर से दो राता हूँ कोई कैंडी नहीं, इस ड्रॉर में सब कुछ रखो रोना बंद करो मुझे कैंडी दे दो ओरे, नहीं, मेरी कैंडी नहीं मेरी पास एक आइडिया है सूजी की जगा सूजी सिक्रेटी गार्ड हाजीर है बैज, मोचे चश्मा, टोपी और सब जगा पर है काम के लिए तयार माफ करना क्या आपने समय देखा है अम मेरी पारी है तो चलो, यहां से निकल जाओ मैं कैंडी ले लेता हूँ अच्छा, ठीक है मुझे लगता हूँ चला गया है और सभी जब कैंडी अम मेरी है अरे, तुम किसका इंजार कर रहे हो कैंडी यहां रखना है ओई, शावास, अंदर आओ अच्छी लड़की मेरी योजना मस्त थी अब मेरे पास बहुत सारी कैंडीज है अब बस प्लेन पर चड़ना बाकी है और यहां मेरी जगा है यह मुझे कितनी खुजली करती है मैं उन्हें फैक दोंगी क्या, मेरी भाव को क्या हुआ है ओ हाँ चलो देखती हूँ सुजी, तुम तो जीनियस हूँ वाह, यह बहुत स्वादिस्ट है बेब को, मैं बेब को फूँ खैर, मैं अब तुम्हें दिखाता हूँ चलो प्लेन से बाहर निकलो बचाओ मुझे सिक्रेट के गाट से बचाओ खैर, मैंने तुम्हें पकड़ी लिया सब ठीक है, चलो आगे बढ़ो बढ़ो, आगे बढ़ो, खड़े मत रहो वाह क्या एक असली गेशा है वाह पर वह थोड़ी संदिक्त है पासपोर्ट के हिसाब से सब कुछ ठीक लगता है लेकिन या फैन या कैंडी से बना तो नहीं लग रहा है ठीक है, अंदर आओ अरी गातो वह बुद्धू बन गया वाह येक असली गेशा है जो हमारे साथ प्लेन पर सफर करेगी हाँ, मैं आराम से अपनी कैंडी निकाल सकती हूँ मेरा फेवरिट गमी बेयर मेरा बेज बदलने का आईडिया मस्त रहा क्या हम भी यह ले सकते है प्लीज, बेशक लड़कियो गेशास देयालू है मैं फिर से दोराता हूँ, कोई कैंडी नहीं वाह, ये एक प्रसिद एथलिट है अ, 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 एस्क्यूज मिसर्ट क्या मैं आपके बैक को देख सकता हूँ? ओ, ओ, क्या बद्बू है प्लीज, अंदर आ जाईए, जल्दी धन्यवाद हाई लड़कियो, मैं यहाँ बैठूंगा चलो, बद्बूदार मोजे से छुटकारा पाए मैंने अपने जूते में कितने स्वाद इस कैंडिस चिपाई है मेरा सिर्फ अट रहा है साइन देखो, सभी खाने की सामान रखो और यहाँ से निकलो ओ, दरद अब बरदास नहीं हो रहा है मुझे डॉक्टर की मदद चाहिए ओ, वाँ, यह एक डॉक्टर है हेलो ओ, डॉक्टर, फ्लीज मेरी मदद करो मेरे सर में बहुत दर्द है शायद आपके पाश दवा के बॉक्स में कुछ होगा जरूर, मैं भी देखती हूँ लेकिन, मेरे पाश केवल कैंडि है हाँ, मैं क्या दे सकती हूँ से अच्छा, ठीक है, यह स्कीटल्स हाँ, इस गोली से जरूर तुम्हे राहत मिलनी चाहिए यह ले लो ओ, बहुत-बहुत धन्यवाद डॉक्टर एक मिनट रुखो यह इतना मीठा क्यों है यह स्कीटल्स है तुम डॉक्टर तो बिल्कुल नहीं हो ओ, ओ, मेरे पास वाखने के लिए बहुत काम है मैं फिर से दोहराता हूँ, कोई कैंडी नहीं सब कुछ यहां रख दो, चल्दी से क्या? कोई कैंडी नहीं? ओ, और मुझे क्या करना चाहिए? क्या वो, उसके अंडे है? ओ, हाँ, मेरे पास इक आइडिया है अब मैं चॉकलेट अंडे को साधरन अंडे में बदलने जा रही हूँ चलो, सभी अंडों से पैकेजिंग को हटा दे और आप मुझे सफेज चॉकलेट का एक बार चाहिए चलो, शुरू करती हूँ मैं इसे पिगलाऊंगी और अंडे को इसमें टिप करूंगी हाँ, इस तरह से मैं टोकरी तयार करूंगी और गंदे ना होने के लिए मैं चिम्ठे का उप्योग करूंगी बिल्कुल सही चलो, अब और आगे करती हूँ हाँ, और अब मैं बाकी बचे वी अंडे को भी कवर करूंगी हाँ, वे बिल्कुल असली की तरह है हाँ, और अब मुझे साधरन किसान की तरह ड्रेस बहन लेना चाहिए तो अब चले हेलो, छोटे भाई आप मेरी टोकरी देख सकते है मुझे कोई आपती नहीं है माफ करना, लेकिन मेरा भी उधर रख दीजिए कोई बात नहीं बहन धन्यवाद बॉस, पीट अब जाता है हलो, ठीक है चलो देखता हूँ, सब कुछ ठीक लग रहा है अंदर आओ, आजाओ चलो, आजाओ अलिवाद, जरूरी बाद टोगरी को भूलना नहीं है यहाँ मैं प्लेइन में हूँ अब मैं अपने आपको कैंडिस का ट्रेट दे सकती हूँ यह कितना स्वादिश लग रहा है क्या, क्या यह एक साधर अन्डा है ओ, कितना गिनाना है ओ, या शहरे लोग भी कोई कैंडि नहीं साइन किसके लिए लटका हुआ है यहाँ आओ, अंदर आओ ओ, चलो ओ, ओ, अब हम क्या करेंगे मेरे पास एक आइडिया है सूसी मेरे पीछे आओ अब हम अपने उपकरोनों में कैंडि चिपाएंगे चलो, गम से शुरू करते है मैं इसे नए तार बनाऊंगी एकदम सही कैंडि, तुम जीनियस हो अब मेरी बारी है अब मैं इन खट्टे कीडों को अपने चैंबोरीन में छिपाने जा रही हूँ चलो, करती हूँ हाँ, इस तरह से सब तयार हो गया अब हम उन्हें प्लेन पर ले जाएंगी चलो देरी मत करो, अंदर आओ हेलो लेडिस आपके पासपोर्ट क्या आपके पास म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है क्या तुम इसे बजा सकती हो नहीं नहीं चलो, मुझे संगीत पसंद है मुझे इसे खुद बजाने दो कितना सुन क्या, यह, यह, क्या तारों के साथ क्या प्रॉब्लम है? यह गम है इसे मैं रख लेता हूँ मुझे यह टैंबूरिन दे दो और इसमें यह यहाँ क्या है? मैं यह जानता था खटे कीडे चल्दी से यहाँ से निकलो कैंडी और केट की वज़े से मैं भी भूकी रहा गए अब अपने छुपाईवे चीजों को यूज करने का समय है ओ, यह कितना स्वादिश लग रहा है मैं इसे कब से खाना चाह रही थी अब यह अच्छा लग रहा है हाँ, अब ठीक है सब को लगेगा कि मेरे हाथों में एक साधर अनपेन है लेकिन वास्तों में यह बड़ा सा गमी है क्या यह मज़ेदार नहीं है यह बहुत स्वादिश भी है क्या आप जानना चाहते है कि में पास यह आइडिया कहा से आया मैं बस सोफे पर बैठ थी और गमी खा रही थी मैं ड्राइंग कर रही थी अचानक मारकर खत मोड गया मुझे तुरंत इसकी रिफिल बदलने की जर्वत थी मैंने देखा कि रिफिल और गमी का आकार समान है इसलिए मैंने गमी को मारकर के अंदर डालने का फैसला किया और मेरा आइडिया सांदार रहा हाँ यह अच्छे से हो गया हाँ बहुत ही अच्छा आइडिया है लेकिन मेरे पास भी स्वाधिस चीजों का स्ट्रॉक है ऐसा लगेगा कि एक साधरन पेंसिल केस है लेकिन वास्तों में इसके अंदर पेन बिल्कुल नहीं है बल्कि कुछ खाने की स्वाधिस चीजे है मैं बताती हूँ कि मुझे यह आइडिया कहां से आया मैं फोन पर बैठी थी और पोकी स्टिक खा रही थी मेरा ध्यान कहीं और चला गया और मैसूस किया कि मैंने अपनी पेंसिल खा ली है और तभी यह शानदार आइडिया आया मैंने पेंसिल के सिरो को पेंसिल केस के ढखकन में चिपका दिया और अपनी पसंदीदा चॉकलेट स्टिक को अंदर भढ दिया यह बहुत अच्छा से हुआ लड़कियों क्या तुम लोगों ने फिर से खाने का फैसला किया है तुम्हें लगता है तुम मुझे बेब को बना सकती हो ऐसा नहीं है ठीक है मैं मानती हूँ कि मैं गलत थी लेकिन मैं तुम सब को देख रही हूँ लगता है यह काम कर गया कैंडी देखो तुम्हें लगता होगा कि मैंने अपने हाथों में एक साथारन इरेजर पकड़े हुए है लेकिन वास्ता में यह कुछ बहुती स्वाधिस चीज है सिरियसली सही में यह एक इरेजर है नहीं यह एक मार्श्वेलो है मैं घर पर बैटी वही थी और परिक्षा के लिए खराब गरिट के कारण परेशान थी केवल एक चीज जिसने मेरे मूट को ठीक किया वह था मार्श्मेलो का एक पैकेट मैंने फैसला किया इरेजर के साथ स्कोर को ठीक क्यों नहीं किया जाए लेकिन पता चला कि ऐसा करना इतना आसान नहीं है और फिर मेरे दिमाज में एक आइडिया आया एक एरेजर और एक ही आकार का मार्श्मेलो इसलिए मैंने एरेजर पैकेज में मार्श्मेलो को डाल दिया ये दोनों बिल्कुल समान लगते है शानदार आइडिया मैं भी एरेजर के साथ कुछ ऐसा ही सोचा था मेरे पास टिक टॉक कैंडिज हैं जो इसके अंदर चिपी हुई है बहुत स्वाधिस्ट है अब अपने ब्रीधिंग को फ्रेश करना है घर पर मैंने एक नोट देखा जो टॉम ने मुझे लिखा था जब मैं कुछ शब्दों को मिटाने की कोशिश कर रही थी तब है मेरे दिमाग में एक आइडिया आया इरेजर के अंदर कैंडि क्यों नहीं चिपकाया जाए इसके लिए मुझे एरेजर को तीन टुकडों में काटना पड़ा उन में से दो बाहर चिपके रहेंगे और एक वास्त्रिक एरेजर जैसे लगेंगे और तीसरे की जगा असली कैंडिज होंगी देखा मेरा आइडिया कितना अच्छा है किसी को पता नहीं चलेगा यहाँ फिर से कुछ गरबढ है लड़कियों तुम क्या कर रही हो? हम लोग सीख रहे हैं मैं इस पर विश्वास कैसे करू? देखो केट पहली नजर में यह ग्लू की एक साधरन ट्यूब लगती है लेकिन ऐसा नहीं है ओ तुम ग्लू क्यों पी रही हो? यह ग्लू नहीं है यह एक बाउंटी फ्लेवर कॉक्टेल है मैं अपनी गुडिया को गोन से ठीक करने की कोशिश कर रही थी लेकिन वो खत्म हो गई तम मुझे एहसास हुआ कि ग्लू की बोतल कॉक्टेल के लिए अच्छा कैरियर हो सकता है तभी मैंने फैसला किया कि इस तरह मैं एक कॉक्टेल को फ्लास में ले जा सकती हूँ हाँ मेरा आइडिया भी ग्लू से संबंदित है बस पिएफे के साथ नहीं बलकि ग्लू पेंसिल के साथ जो वास्ता में टॉफी है क्या सच में? क्या मैं इसे ट्राई कर सकती हूँ? वास्ता में? यह बहुत स्वादिस्ट है महग भी अच्छी है मैंने टॉफी खाई और औरिगैमी बनाई जब मैंने ग्लू का इस्तिमाल किया तो मेरे दिमाग में एक आईडिया आया मैंने ट्राई किया कि च्यूब का इस्तिमाल स्कूल में कैंडी ले जाने के लिए किया जा सकता है मैंने इससे ग्लू को हटाया और उसके जगर इसमें टॉफी भर कर ले जाने का फैसला किया और मैंने सारे टॉफी का अच्छे से तोड़ कर एक गोला में बदल दिया और फिर उसे उसे बर्तन के आकार में गढ़ा और अब बस इसे इसमें सेट किया यह बहुत अच्छे से तयार हो गया बड़ अब इस पर ढखकल लगा दिया अब यह ब्लू की तरह दिख रहा था क्या सब किलियर है? सब समझ गए? इसे याद रखना किक पासवादिस्ट है? हाँ मुझे पता था कि क्लास में तुम लोग खा रहे हो अपनी कैंडिस निकालो चल दिसे अब यह मैं देखती हो तुम लोग उसे छिपाने का आइडिया कहां से लाती हो मैं उन्हें वैसे भी खोज लूँगी यह फिर से काम किया? कूल हाँ हाँ नॉम को सब्सक्राइब करें ताकि किसी भी मज़ेदार चुनाथियों को मिस ना करें हमारे साथ बने रहें यहां सब मज़ेदार होता है